नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News18 MP Chhattisgarh के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रीनू यादव। अक्सर आपने देखा होगा कि भागती दौड़ती ज़िंदगी में लोग घर में काम करने के लिए हेल्पर रख लेते हैं, जो कि घरेलू काम के साथ साथ अगर महिलाएं ज़्यादा व्यस्त हैं अपनी नौकरी में तो उस दौरान खाना बनाने के लिए भी एक हेल्पर रख ली जाती है, जो कि खाना बनाने के साथ साथ किचन के और भी जो काम काज होते हैं उनको देख लेती हैं। लेकिन कई बार विश्वास के साथ जिन हेल्पर से खाना बनवाया जाता है वो कई बार ऐसे कारनामे या ऐसे चौंकाने वाली अजीबोगरीब हरकतें कर देती हैं कि लोग आश्चर्य हो जाते हैं और किसी पर भी भरोसा नहीं कर सकते। दरअसल यूपी के गाजियाबाद में क्रॉसिंग रिपब्लिक थाना क्षेत्र में एक घरेलू सहायिका ने यानी कि नौकरानी ने चौंका दिया सबको, क्योंकि ये एक रियल एस्टेट कारोबारी के घर का पूरा घटनाक्रम है। जब घर के सभी सदस्य लगातार बीमार होने लगे, अचानक से उनके लीवर की समस्या शुरू हो गई और ये पिछले दो तीन सालों से परेशान थे। डॉक्टर को दिखा रहे थे लेकिन डॉक्टर दवाई भी दे रहे थे लेकिन ये ठीक नहीं हो रहे थे। लगातार ये बीमारियां उनकी बढ़ती जा रही थी और जब थोड़ा सा डाउट हुआ तो आठ साल से जो महिला इनके घर में खाना बना रही है और देख रेख के लिए उन्होंने मोबाइल मोबाइल कैमरा ऑन करके किचन में रख दिया और पूरे दिन की रिकॉर्डिंग जब रात में देखी गई तो सभी के होश फाख्ता हो गए, क्योंकि उस दौरान देखा एक महिला रीना नाम की, जो कि उनके घर में पिछले आठ साल से खाना बना रही है, उसने किचन के एक बर्तन में पहले तो पेशाब किया और फिर उसी पेशाब से उसने आटा गूंथा, आटा लगाया और उसी आटे की रोटी बनाकर पूरे घर वालों को उसने खिला दिया। तब जब ये वीडियो देखा गया तो लोग आश्चर्य हो गए। जो कारोबारी की जो पत्नी है वो चौंक गई, इसलिए क्योंकि वो पिछले आठ साल से जिस महिला पर इतना भरोसा कर रही थी उसने ना जाने क्या क्या कृत्य किए होंगे जो वो खाना बना रही है, क्योंकि दोनों ही लोग बहुत बिजी रहते थे और पूरा किचन इस रीना नाम की सहायिका के भरोसे छूटा हुआ था और जो मासूम बच्चे थे उनकी देखरेख में, उस सहायिका की देखरेख में थे, खाना पीना सब कुछ वो देती थी और बच्चों की भी तबीयत खराब हो रही थी। और इससे माना जा रहा है कि ना जाने बच्चों के आ, मिल्क में, जूस में और भी चीज़ों में पता नहीं क्या क्या ऐसा कुछ मिला होगा जो कि उनकी सेहत के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ था। कारोबारी के परिवार को पेशाब मिलाकर जब आटा लगाकर रोटी खिलाई गई, उसके बाद का जब वीडियो सामने आया है सभी चौंक गए और तुरंत इसकी शिकायत पुलिस थाने में की गई। हालांकि पुलिस थाने जब पहुंची रियल एस्टेट की जो पत्नी है, उन्होंने जब मामला दर्ज करवाया और जब आरोपी रीना जो महिला सहायिका है उसे पूछा गया तो उसने साफ तौर पर मना कर दिया कि उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया, उसको झूठा फंसाया जा रहा है। लेकिन जब वीडियो दिखाया गया तो उसके बाद वो बिल्कुल चुप रह गई, उसके पास कोई सफाई देने के लिए कुछ था नहीं।
और इस पर एक्शन लिया गया है और इसके खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। आप देखिए कि पहले भी कई ऐसे मामले सामने आ चुके थे जहां पर घरेलू सहायिकाएं इस तरीके से अजीबोगरीब हरकत करती हैं, जिसमें न सिर्फ स्वास्थ्य खराब होता है बल्कि कई बार जान भी जा सकती है, क्योंकि जब हालत बहुत ज़्यादा गंभीर होने लगी सभी सदस्यों की तो सभी लोगों को एक डाउट हुआ कि आखिरकार एक साथ एक ही परिवार के लोग इतना तेज़ी से बीमार कैसे हो रहे हैं और इतनी दवाइयां कराने के बाद, डॉक्टर से इतना कंसल्टेशन के बाद भी लोग ठीक नहीं हो पा रहे हैं, उसका कारण क्या हो सकता है। और जब देखा गया, मोबाइल कैमरा लगा दिया गया और जब पूरे दिन की रिकॉर्डिंग उसमें देखी गई तो सभी लोग चौंक गए। आप देखिए कि अब आज के दौर में भरोसा करना किसी एक व्यक्ति पर, क्योंकि हमने कई सारी ऐसी खबरें देखी, ज़्यादातर जो शहरों में, बड़े शहरों में ज़्यादातर जो घटनाएं होती हैं गेटेड सोसाइटीज़ में भी, वो उनके घर में जो हेल्पर आ रही हैं, जो बाकी अन्य कामों के लिए या खाना बनाने के लिए हेल्पर आ रही हैं, बच्चे को देखने के लिए आ रही हैं, उनके माध्यम से ही सारी घटनाएं होती हैं। और ये बहुत ही अब संवेदनशील मुद्दा बन चुका है, क्योंकि लाइफ स्टाइल इतना ज़्यादा बिजी है हस्बैंड वाइफ का कि उन्हें नौकरी करना है, पैसे कमाने हैं ताकि बच्चों को एक अच्छा जीवन दे सकें, और उनकी देखरेख में जिनको लगाया जाता है वही उन बच्चों के साथ, उनके स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर देते हैं। आप देखिए कि फरवरी 2020 में इंदिरापुरम के ज्ञानखंड में भी घरेलू सहायिका बर्तन में मूत्र करती हुई पाई गई थी और ये पूरी घटना कैमरे में कैद हुई थी। अक्टूबर 2011 में भोपाल में इसी तरीके का मामला सामने आया था, जब मूत्र मिलाकर खाना बनाते हुए कैमरे में महिला कैद हुई थी और उसके खिलाफ भी एक्शन लिया गया था। आपने हाल ही में सुना होगा, अभी कुछ ही दिन पहले की खबर आई थी जब जूस में पेशाब मिलाकर एक जूस सेंटर में बेचा जा रहा था और उसमें जब लोग जूस पीते तो उसके बाद उनकी अचानक से तबीयत खराब हो जाती थी। और जब कुछ वीडियो सामने आए, लोगों को डाउट हुआ तो पता चला कि इतना बड़ा घिनौना काम यहाँ पर हो रहा था। अब जो पीड़ित कारोबारी है उसकी शिकायत पर महिला को तो गिरफ्तार कर लिया गया, उससे आगे की पूछताछ हो रही है, उचित धाराओं के तहत मामला भी दर्ज कर लिया गया है। और पूरा परिवार चूंकि बहुत बीमार है, लगातार डॉक्टर से दवाइयां चल रही हैं, लेकिन उसके बावजूद कोई सुधार नहीं हो रहा था। और हो सकता है, उम्मीद यही है कि शायद अब परिवार का जो स्वास्थ्य है वो थोड़ा ठीक हो, सभी लोग स्वस्थ हो जाएं और थोड़ा बचकर रहिए, सतर्क रहिए, सावधान रहिए। आपके घर में जो भी हाउसमेड आ रही हैं, जो काम कर रही हैं, खासतौर पर जो खाना बना रही हैं, उन पर कड़ी निगरानी रखने की ज़रूरत है। अपने बच्चों को, छोटे मासूम बच्चों को किसी के भी भरोसे, खाने पीने के भरोसे मत छोड़ें, क्योंकि कई बार होता है कि किसी दूसरी मेड के भरोसे बच्चों को छोड़ दिया जाता है कि वो खाना पीना खिलाएगी और बाद में पता चलता है कि बच्चे खाना खा ही नहीं रहे और जो खाना खा रहे हैं वो बहुत ही खराब स्तर का खाना खा रहे हैं। तो सावधान रहना है, सतर्क रहना है। इस पूरी खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं, जरूर अपने विचार साझा करिएगा और साथ ही बाकी तमाम खबरों के लिए आप News18 MP Chhattisgarh के साथ बने रहिए। नमस्कार।